सो यह वाट्सप गईज आदम सॉलुशन दिखने चाहरे है फॉर्म पार्सिंग विड डॉक्यूमेंट एई पाइथन का तर्फ पास्वोड को यहां से कॉपी कर लेना कॉंसोल को जो है इन कोगिटो मोड में ओपन कर लेना इससे क्या होगा यूजरनेम जो है आपको लिखा आ जाएगा आपको सिर्फ एंटर्परेस करना रहेगा यहां पर आपको पेश्वर्ट को पेस्ट करेंगे एंटर दव आदेंगे इसके राद आपको आइंड्रस न काफी बढ़ पूछता है काफी बर नहीं पूछता है तो इस बार मेरे केस में नहीं पूछा आप केस में पूछे तो आप उस पर आइंडरेशने पर क्लिक करके अंदर आपके अग्रीन केंटीनियू कर देना ठीक है उसके कुछ ऐसा पेज ओपन होगा यहां पर आपको सबसे पहले अपना क्लाउचल को एक्टीवेट कर रहा हूँ एंड अगेन हम बैक आते सीधे टास्वन पर क्लिक करते वैली कमांड को कॉपी कर लेना एंड कोपी करने के बाद इधर आ जाना पेस्ट करना एंटर दबादेना तेन अगेन आपको जो इधर आ जाना है इसको एक बार एक्सक्यूट हो जाने देना एक पर खलड़ाँ पतर लिए में नेक्स करनों पेस्ट करना एंटर दबादेना तेन अगेन बैक आहना नीचे स्क्रोल करना कडिक कर नोगी यहा पर थी डिखकर के वाटब जोए इधर आगे आगको form parser दिखेगा ठीक है तो उस पर हमें चले जाना है यह आ रहा है form parser create form parser create processor पर क्लिक करना इधर name जो हमने copy करा था paste कर देना create पर क्लिक कर देना यह जो काम में यह भी हमने done कर लिया नीचे स्क्रोल करेंगे and check my process पर क्लिक करना तो टास जोए complete हो जागा क्योंकि यह सिफ लिखा आपको create करना प्रोसेसर को ठीक है अगें check my process पर क्लिक करना अपडेट होने में थोड़ा बहुत टाइम लगाता है इसलिए में और आखको कुछ करने की जरुवत नहीं है यह लैफ सीव इतिनी ही थी I hope आखको वीडियो चलेगी की वीडियो को like कर देना चैन्म subscribe कर देना मिलते है अगली वीडियो में तब त